हेलो एवरीवन आज इस वीडियो में हम रिएक्ट के ऐप के फोल्डर्स और फाइल्स के बारे में पढ़ेंगे। किस फोल्डर का और किस फाइल्स का क्या यूज़ है, कब यूज़ किया जाता है और उनके अंदर चेंजेस किस तरीके से कर सकते हैं और उन फाइल्स का मतलब क्या है, वो सब हम कवर आउट करेंगे। साथ साथ देखेंगे कि रिएक्ट कंपोनेंट को कैसे रेंडर करती है और वो कहाँ से सबसे पहली फ़ाइल कौन सी एक्सेस होती है, वो सब चीज़ें इस वीडियो में कवर आउट करेंगे। So let's start the journey. शुरू करने से पहले मान लीजिए एक छोटे से बच्चे को कहा कि तुम चाय बना के लेके आओ। उसे चाय बनाने का कुछ नहीं पता, बट उसे पता है कि चीनी यूज़ होती है, चाय पत्ती यूज़ होती है, दूध यूज़ होता है। चांसेस हो सकते हैं वो मीठी ज़्यादा बन सकती है, कड़वी ज़्यादा हो सकती है, अगर चाय पत्ती ज़्यादा डालते तो थोड़ी सी कड़वी हो जाएगी, या दूध डाल दिया तो दूध वाली ज़्यादा हो जाएगी चाय, या कम डाला तो वो बिल्कुल ही बिना दूध वाली चाय बन जाएगी, राइट। सो इस चीज़ को देखते हुए तो उस बच्चे को सबसे पहले पता होना चाहिए कि चीनी का कितना मात्रा में यूज़ करना चाहिए, या चाय पत्ती का कितना यूज़ करना चाहिए, या दूध का कितना यूज़ करना चाहिए। तो इन सब का पता होगा तभी वो एक अच्छी चाय बना पाएगा। इसी प्रकार अगर मैं ऐप बनाने में बात करता हूँ रिएक्ट की, तो हमें उसके अंदर के फोल्डर के स्ट्रक्चर के बारे में पता होना चाहिए, फ्लो के बारे में पता होना चाहिए, कौन सी फाइल का क्या यूज़ है और उसमें क्या ऐसी चीज़ डाल के और ऐप को एफिशिएंट बना सकते हैं। तो ये सब हम चीज़ें इसमें आज कवर करें। तो सबसे पहले जो आता है आपकी फाइल, वो आती है पैकेज जेसन। इस फाइल में होता क्या है एक्चुअल में, जितने भी आपके डिपेंडेंसीज हैं जो आप रिएक्ट के अंदर यूज़ कर रहे हैं, जिसे हम पैकेज भी बोलते हैं, ठीक है, उन सब के वर्जन यहाँ पे स्टोर होते हैं। पहले सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पे आता है आपका नेम, फिर वर्जन आ गया, प्राइवेट आ गया, डिपेंडेंसीज, जैसे डिपेंडेंसी कौन कौन सी यूज़ हो रही है, जस्ट जस्ट टॉम यूज़ हो रही है, रिएक्ट यूज़ हो रही है टेस्टिंग के लिए, यूज़र इवेंट यूज़ हो रही है, उसके वर्जन आ गए, ठीक है, रिएक्ट हो गई, ये सारी की सारी आपकी डिपेंडेंसीज हैं। ओके, उसके बाद आती है स्क्रिप्ट्स में। स्क्रिप्ट बोले तो रिएक्ट को चलाने वाली स्क्रिप्ट कमांड्स, तो उनके शॉर्टकट बना दिया। जैसे मैं लिखूंगा npm start, तो एक्चुअल बिहाइंड द सीन ये वाली आपकी कमांड यूज़ हो रही है। वैसे बिल्ड लिखूंगा तो ये कमांड यूज़ हो रही है, टेस्ट लिखूंगा तो ये कमांड यूज़ हो रही है, इजेक्ट लिखूंगा तो ये कमांड हो रही है। यहाँ पे अपने हिसाब से भी आप स्क्रिप्ट बना सकते हो, ठीक है। फिर ई एस लिंट कन्फिग है, इसके बारे में नहीं पढ़ना। फिर ब्राउजर लिस्ट होगी, ठीक है, प्रोडक्शन डेवलपमेंट, इसके बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना। ओके, इस पैकेज जेसन को अगर आप डिलीट कर दोगे तो आपके सारे पैकेजेस जो भी यूज़ हो रहे होते हैं रिएक्ट के अंदर वो डिलीट हो जाएंगे, फिर आप उसे रिकवर नहीं कर पाओगे। तो कभी भी इसको डिलीट फाइल को नहीं करना। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है, इसको कभी डिलीट फाइल को नहीं करना। फिर अगली फाइल पे आते हैं, package hyphen lock dot JSON. मान लीजिए किसी तीसरे बंदे का पैकेज यूज़ कर रहे हैं, तो वो भी किसी ना किसी का पैकेज यूज़ कर रहा होगा या किसी ना किसी की डिपेंडेंसी यूज़ कर रहा होगा। तो इस वाली फाइल में जिस पैकेज को हम यूज़ कर रहे हैं और उसने भी कोई पैकेज को यूज़ किया है, तो उन सब के लिंक्स, उन सब के वर्जन्स यहाँ पे दिखाए जाते हैं, यानी कि स्टोर होते हैं। जैसे बैबल है, बैबल में कॉड फॉर्म नाम का एक पैकेज है और इसमें ये वर्जन यूज़ हो रहा है तो इसकी डिपेंडेंसी ये यूज़ हो रही है, ठीक है। तो यानी डिपेंडेंसी की डिपेंडेंसी आपकी यहाँ पे स्टोर होती है। आपको एक और चीज़ बताता हूँ, वो ये कि अभी आपको यहाँ पे package hyphen lock dot JSON file दिख रही है, बट किसी रिएक्ट ऐप में आपको यार्न डॉट जेसन फ़ाइल दिखेगी। क्यों? दो तरह के पैकेज मैनेजर होते हैं, एक होता है एनपीएम, एक होता है यार्न। दोनों का काम सेम है, ठीक है। जो यार्न यूज़ कर रहे होंगे वो ये लिखा आएगा यहाँ पे यार्न डॉट जेसन। अगर मैं एनपीएम यूज़ कर रहा हूँ तो package hyphen lock dot JSON इस तरीके से नाम आएगा। इसको आप डिलीट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। जब भी आप पैकेज को इंस्टॉल करोगे तो वो ऑटोमेटिकली बन जाएगा। अगली फाइल पे आते हैं, वो आते हैं आपके नोड मॉड्यूल्स पे। नोड मॉड्यूल्स क्या होता है एक्चुअल में, जो आपके पैकेज हैं, जितने भी अपने पैकेज स्टोर किए हुए हैं इसके अंदर, यानी डिपेंडेंसीज, जो भी आपने डिपेंडेंसीज यूज़ किए हैं वो सारी डिपेंडेंसीज यहाँ पर एक्चुअल में आ जाती हैं, डाउनलोड हो जाती हैं। तो ये डाउनलोड वाली जगह है जहाँ पे आपके सारी डिपेंडेंसी अवेलेबल होंगे। अब मान लीजिए इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, ठीक है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, ओके। तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं दोबारा इंस्टॉल कर सकता हूँ। जैसे मैं लिखूँगा एन पी एम इंस्टॉल और एंटर मारती, ये पैकेज को स्टार्ट किया और अगेन ये बन गई फाइल, ठीक है। और जो पैकेजेस थे रिएक्ट, जो भी इस पैकेजेस के अंदर सारे पैकेज को इसने इंस्टॉल कर लिया। अगर मैं ढूंढना चाहूँ रिएक्ट को तो वो नीचे ही होगी, तो ये रही रिएक्ट। सो ये डिपेंडेंसी, जो भी आपने डिपेंडेंसी यहाँ पे डिफाइन की थी वो आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगी। तो ये एक्चुअली नोड मॉड्यूल्स जो है ये आपके पैकेजेस को स्टोर कर, करता है, यानी कि जितने पैकेजेस हैं वो डाउनलोड करके यहाँ पे आपको दिखा देगा। सो अगले फोल्डर पे आते हैं, वो है आपका पब्लिक फोल्डर। एक्चुअल में यहाँ पे आपके पास क्या होंगे, फैव आइकन होगा जो आपके हेडर के लिए या टाइटल के लिए आप फैव आइकन डाल सकते हो। एक एच फ़ाइल होगी, लोगो होगा, दो लोगो हैं, एक मैनिफेस्टो है, इसके बारे में नहीं पढ़ना, और रोबोटेक्स, इन दोनों के बारे में नहीं पढ़ना, ठीक है। मैंने बोला था कि रिएक्ट स्पा पे काम करती है, यानी कि सिंगल पेज एप्लीकेशन होती है। इसका मतलब ये होता है कि इस ऐप के अंदर यानी रिएक्ट के अंदर सिर्फ एक ही एचटीएमएल का पेज होगा। उसी एचटीएमएल के पेज के अंदर आपके कंपोनेंट चेंज होते रहेंगे। मान लीजिए आपने एक पेज से दूसरे पेज पे गए, तो इस पेज के अंदर यानी इंडेक्स डॉट एच के अंदर पहला पेज आ रहा होगा, उसका कंपोनेंट ने सारा कंपोनेंट आ रहा होगा। जैसे मैं दूसरे पेज पे जाता हूँ तो वो कंपोनेंट हटके दूसरा कंपोनेंट उस पर अप्लाई हो जाएगा। तो ये होता है सिंगल पेज एप्लीकेशन, यानी एक ही पेज होता है, बस उस पर कंपोनेंट री रेंडर होते रहते हैं, यानी कि एक आया फिर दूसरा आएगा, जैसे जैसे चेंज कर जाओगे वो रेंडर होते रहेंगे। तो इस तरीके से काम होता है स्पाम में। ओके, इसके अंदर देखते हैं, बिल्कुल एच फ़ाइल है। यहाँ पे आपको टैग्स मिल जाएँगे एच के, आप यहाँ पे अपने हिसाब से भी टैग ऐड कर सकते हैं जो आपको चाहिए, जो पूरी फाइल में चाहिए आपको, यानी कि हर एक पेज पे हर एक जगह पे चाहिए तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। जो सबसे मेन चीज़ है इसके अंदर जो आपको नहीं छेड़नी वो है ये।
div ID root div ठीक है? इसी के अंदर आपके सारे कंपोनेंट रेंडर होते हैं। मतलब जैसे आपने एक फ़ाइल बनाई कंपोनेंट बटन नाम की, अब उस बटन नाम की सारा कंपोनेंट यानी कि सारा टैग्स इस डिव के अंदर ऑटोमेटिकली आ जाएँगे। कैसे आएँगे वो देखेंगे, ठीक है? तो इस डिव को हर याद रखना, हम इस पर थोड़ी देर में आएँगे। अब अगले folder पे आते हैं, वो है एस आर सी। अब आते हैं, सबसे पहले आते हैं app dot C S S file में। ओके, तो इस वाली फ़ाइल में आपको सारे सी एस एस के क्लासेस और आईडी मिल जाएँगे, ठीक है? और ये सी एस एस आपके कंपोनेंट में यूज़ होंगे, ठीक है? फिर आते हैं, ये आपका एक कंपोनेंट है जो अभी आपने देखा था कि जब मैं रेंडर कर रहा हूँ, एनपीएम स्टार्ट करता हूँ, सबसे पहले ये कंपोनेंट दिखता है। तो ये आपका हेलो वर्ड जब हमने चेंज किया था, ये पहला आपका कंपोनेंट है, फर्स्ट कंपोनेंट जिसका नाम है ऐप। ओके, फिर आपका ऐप टेस्ट, ये टेस्टिंग के लिए यूज़ होता है, हमें इसे नहीं पढ़ना, ये ये एडवांस लेवल के लिए हमें नहीं पढ़ना अभी। ओके, ये इंडेक्स की सी एस एस है, ये आपकी इंडेक्स फाइल है, ठीक है। जो सबसे पहले फाइल कॉल होती है, रिएक्ट जो सबसे पहले फाइल में जाता है वो ये फाइल है, ठीक है। इंडेक्स वाली ये फाइल बहुत इंपॉर्टेंट है, एक आपकी पब्लिक वाली इंडेक्स डॉट एच और एक ये इंडेक्स सी एस, ये दोनों फाइल बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दोनों फाइल्स को डिलीट नहीं करना, क्योंकि रिएक्ट जब भी जो सबसे पहले स्क्रीन लाता है वो इन दोनों फाइल्स पे जाता है, एक इंडेक्स पे और एक इंडेक्स डॉट जे एस पे, ठीक है। तो इन दोनों फाइल्स को हाथ तक नहीं लगाना। फिर लोगो एस वी जी, इसमें एस वी जी के कंपोनेंट है। रिपोर्ट वाइटल्स एक्चुअली ये आपके परफॉर्मेंस की रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ होती हैं, इसको भी नहीं पढ़ना। सेटअप टेक्स्ट अभी नहीं पढ़ना क्योंकि ये टेस्टिंग है सारा, तो इनके बारे में हमें नहीं पढ़ना। तो सबसे पहले आते हैं अपन इंडेक्स डॉट जे एस पे। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने कुछ इंपोर्ट किए हैं, ठीक है, कुछ फाइल्स इंपोर्ट किए हैं। इंपोर्ट का बोला जाए तो लिंक करना है ना, जैसे लिंक बोले तो अगर मैं बोलूँ एच टी एम एल के अंदर मुझे एक C S S file link करनी है तो मैं एक टैग लिखूंगा लिंक, उसके अंदर सोर्स डालूंगा, ठीक है, तो वो सब चीज़ें डालनी पड़ेगी तो वो फाइल लिंक हो जाएंगी। अब मैं सी एस फाइल के अंदर जो क्लासेस हैं वो मैं एक्सेस कर सकता हूँ, राइट। उसी प्रकार इंपोर्ट यूज होता है। अब इंपोर्ट ने क्या किया, कहता है मैंने रिएक्ट folder को पूरा लेके आओ, ठीक है, मैंने कहा इंपोर्ट करो, एक तरीका वेरिएबल बन रहा है, मान लो ये वेरिएबल हो गया, इसके साथ लिंक हो गया। अब मैं रिएक्ट जहाँ यूज़ करूंगा, जो रिएक्ट के अंदर था वो इसके साथ लिंक हो गया। अब मैं जो इसके अंदर यूज़ करूंगा तो ऑटोमेटिकली वो यूज़ हो जाएगा, ठीक है। Import React DOM, React DOM से ले लिया। मुझे यहाँ पे इंडेक्स सी एस एस को लिंक करना था। अब यहाँ पे मैं नाम नहीं डाला क्योंकि मुझे ऑटोमेटिकली मैं उनके नाम से डिफाइन करूंगा जो उनके एक्चुअल में नाम है, ठीक है। फिर मैंने कंपोनेंट लिया ऐप, इसके अंदर वो ऐप लिंक कर दिया, ठीक है। फिर रिपोर्ट वाइटल्स, इसकी जरूरत नहीं है। सबसे पहले लेते हैं ऐप पे। तो ऐप है क्या? ओके, सो ऐप है क्या? ऐप के अंदर देखो इधर भी इंपोर्ट हो रहा है एक लोगो, सो ये वाला लोगो इंपोर्ट हो रहा है, यानी अब इस लोगो में वो लोगो आ गया। और यहाँ पे ऐप जेएस, यानी कि सॉरी यहाँ पे मैंने ऐप सी एस एस ये वाली लिंक कर दी इस फाइल के साथ, यानी कि ऐप जेएस के अंदर वो लिंक हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने डिव बनाया, मैंने कहा क्लास नेम ऐप, तो ये ऐप एक्चुअल में ये वाली क्लास है वो यहाँ पे यूज हो रही है। इसी प्रकार लोगो डाल दिया तो लोगो है वो एसवीजी के साथ है तो वो लिंक हो गया, और एक लिंक डाल दिया तो ये पूरा एक कंपोनेंट मेरा बन गया, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, इसको एक्सपोर्ट कर दिया ऐप को। एक्सपोर्ट मतलब भेज दिया। मैंने कहा इस कंपोनेंट को जब भी ये फ़ाइल कॉल होगी तो ये वाला डिफ़ॉल्ट कंपोनेंट जाना चाहिए, ठीक है? आगे पढ़ाऊँगा कि इंपोर्ट डिफ़ॉल्ट इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कैसे काम होता है डिफ़ॉल्ट क्या होता है, वो सब चीज़ें कवर आउट करेंगे। तो अब ऐसे मान लीजिए इंपोर्ट करना है तो यहाँ से मैंने डिफ़ॉल्ट भेज दिया, यानी कि जब भी इस फ़ाइल को कॉल किया जाएगा तो ये वाला तो जाएगा ही जाएगा, इस तरीके से समझे। तो यहाँ पे वो ऐप आ गया पूरा कंपोनेंट वो कंटेंट आ गया, मान लीजिए पूरा कंटेंट यानी कि ये पूरा कोड आपके इसके अंदर आ गया, खत्म। फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने कहा कि इस ऐप को मुझे एच के अंदर दिखाना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ? उसको दिखाने के लिए मैंने क्या किया कि रिएक्ट डॉम को कॉल कराया, ठीक है, डॉट रेंडर कॉल किया। अभी डॉट रेंडर क्या करेगा, जो ऐप है इसको रेंडर कराएगा, रेंडर मतलब डिस्प्ले, ठीक है। ये दो चीज़ें लेता है, एक लेता है कंपोनेंट और एक लोकेशन कि वो कहाँ पे कंपोनेंट मुझे रेंडर करना है, ठीक है। यहाँ पे स्ट्रिक्ट मोड यूज हो रहा है, ये रिएक्ट की एक फंक्शनैलिटी है कि स्ट्रिक्ट मोड ऑन कर देगा। जैसे मैं जावास्क्रिप्ट में स्क्रिप्ट मोड होता है इसी तरीके से इसको पढ़ना नहीं है फिलहाल अभी के लिए, इसको अगर हटा भी नहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं हटा देता हूँ इसको। सो ये कुछ इस तरीके से हो गया। अब मैंने सबसे पहले अपना कंपोनेंट इस तरीके से कंपोनेंट डिफाइन करते हैं, ठीक है। ऐप जैसे हम टैग्स यूज करते हैं ना, वैसे ही कंपोनेंट डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो ये कंपोनेंट मैंने बनाया यहाँ पे। उसके बाद डॉक्यूमेंट, एक चीज याद रखना, ये index file automatically index dot H T M L file के साथ लिंक हो चुकी है। ये माना जाता है कि ये इंडेक्स फाइल अब एक्सेस कर रही है index dot H T M L को, ऑटोमेटिकली रिएक्ट हैंडल कर रहा है, ओके। तो मैंने कहा इंडेक्स डॉट एच के अंदर, यानी डॉक्यूमेंट उसका लिंक हो चुका है, गेट बाय एलिमेंट करो और उसके अंदर रूट ढूंढो। तो वो रूट ढूंढता है यहाँ पे और कहता है उस रूट के अंदर, अब रेंडर कह रहा है मुझे लोकेशन मिल गई, अब इस ऐप को वहाँ पे लगा दो, तो वो इस वाले ऐप के अंदर उसको पुट कर देता है कोड को, ठीक है। अगर इसको मैं चेक करना चाहूँ, मैं लिखता हूँ एन पी एम स्टार्ट, अब स्टार्ट होगा तो यहाँ पे ये कंपोनेंट रेंडर हो गया। साथ ही साथ मैं इसका इंस्पेक्ट खोलता हूँ एंड then देखो यहाँ पे आपका रूट आ रहा है, जो आपका एच टी एम एल फाइल है वो आ रही है और उसके अंदर आपका कंपोनेंट ये रेंडर हो रहा है। तो इस प्रकार आपका कंपोनेंट रेंडर होता है किसके मदद से, आपके रिएक्ट डॉम के रेंडर फंक्शन की मदद से, ठीक है। आगे पढ़ेंगे कैसे यूज होता है, अभी इतना ही समझिए कि ये रेंडर आपके ऐप के कंपोनेंट को इस प्रकार एच टी एम एल फाइल के अंदर रखता है। तो ये सिंगल पेज एप्लीकेशन का कंसेप्ट है, यानी एक ही एच टी एम एल फाइल होगी, उसी के अंदर आपके कंपोनेंट चेंज होंगे। मान लीजिए अगर मैं एक और कंपोनेंट मान लेता हूँ, ऐप टू नाम का बना दिया और मैंने ऐप टू लिख दिया तो ऐप टू हो जाएगा। तो इस प्रकार उस एच टी एम एल फाइल के अंदर यानी कि इंडेक्स डॉट एच के अंदर कंपोनेंट आपके चेंज होते रहते हैं। एक कंपोनेंट हटाया दूसरा लगा दिया, तो यहाँ पे रीलोडिंग का टाइम फिनिश, उसके बाद फास्ट रीलोड होगा, परफॉर्मेंस अच्छी हो जाएगी, जो यूजर का इंटरेक्शन होगा वो और अच्छा हो जाएगा, ओके। ये था आपका इंडेक्स डॉट जे एस का, ठीक है। उसके अलावा एक गिट इग्नोर फाइल है। एक्चुअल में जब आप गिट कमांड्स करते हो तो कुछ फाइल्स को आपको सेव नहीं करनी है अपनी गिट्स में, ठीक है। तो वो फाइल्स यहाँ पे आप डिफाइन कर दीजिए, वो इग्नोर हो जाएंगे, ओके। इसको जब गिट पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बाद है रीडमी फाइल। एक्चुअल में ये इसको मार्कडाउन लैंग्वेज ही बोला जाता है। एमडी मतलब मार्कडाउन लैंग्वेज। ये क्या करता है, एक तरह का डॉक्यूमेंटेशन है। मान लीजिए डॉक्यूमेंटेशन मतलब कि इस React App के अंदर जो आपने ऐप बनाई है उसके अंदर कौन सी स्क्रिप्ट रन करनी है, इस ऐप को कैसे रन करना है, इस ऐप के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट यूज हो रहे हैं, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हैं। कोई दूसरा डेवलपर आके उसे समझेगा और इस ऐप को रन कर लेगा। ठीक है, तो ये बहुत हेल्पफुल होती है। अगर मैं इसको प्रीव्यू करूँ, ओपन प्रीव्यू, तो इस तरीके से ये दिखेगा। ठीक है, देखो इस तरीके से दिख रहा है जो मैंने यहाँ पे लिखा है। देखिए गेट से हैश लगाया तो वो थोड़ा सा बड़ा आ गया लिखा हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार this project लिखा और लिखा मैंने लिंक डाल दिया ऐप क्रिएट, तो इस प्रकार ये लिंक बन जाएगा। इसमें आप अपनी डॉक्यूमेंटेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। सो आज के लिए इतना ही था। सो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन पे जरूर क्लिक कर दीजिए। तो तब तक के लिए आप नई नई चीज़ें सीखते रहिए और बढ़ते रहिए। Thank you for watching this video.